हालो बच्चा जी कैसे हैं सब लोग तो आगे है हमारा सीए फाउंडेशन का रिजल्ट तो यह तो आप पास हो गए हैं अगर आप पास हो गए हैं तो बहुत बढ़ी है बच्चो कॉंग्राचुलेशन और महनत करो नेक्स्ट टू स्टेप्स भी क्लियर करो और अपने पास व आपको अंदर से भी इस समय लगा होगा फेल हो गए बट बच्चा जी आपको लाइफ ने बोल दिया है पियर किया था जिसमें से 30 500 63 बच्चे, 30 563 बच्चे क्लीर हो गए ऐसा क्या डिफरेंट किया इन 30,000 बच्चों ने जो एक एक 55,000 बच्च जो ख्लीर नहीं हो पाए ऐसा क्या मिसिंग रह गए ऑन लोगों में हमारा 35.10 0% result रहा बच्छा जी क्योंकि सबसे पहला step दुनिया में आगे बढ़ने का है सच का सामना सच का सामना मतलब आपको जानना पड़ेगा यह काम सिर्फ यह आप कर सकता है दुनिया में यह काम आपके लिए कोई और नहीं कर सकता है आपको इंट्रोस्पेक्ट करना पड़ेगा आपको सच में हैंड और हाट बताना पड़ेगा अपने आपको क्या सच में महनत करी थी उतनी महनत करी थी जितनी ही यह स्टेप क्लियर करने में चाहिए थी अगर जो बच्चा जी आपका आंसर है येस तो इसका मतलब थोड़ी और महनत करनी पड़ेगी ठीक है जी अगर तो सच में C.A. बनना चाहते हो अगर आंसर है नो तो फिर तो आपको पताईए आपने जान लिया यहां से शुरू होएगी कहानी अगर आपको बच्चा जी लगता है ना कि C.A. अपन का शायद no this is not what I am looking forward to in life तो यह this is not the end of the world C.A. दुनिया खतम नहीं हो जाती है आपके पस बहुत सारे और कोर्सिस हैं C.A. में हैं C.S. हैं आप M.B.A. कर सकते हो C.A. F.A. कर सकते हो C.P.A. कर सकते हो आप अगर महनत करने के लिए रेडी नहीं हो तो दुनिया में कोई ताकत आपको C.A. नहीं मना सकती है क्योंकि आप तो आंसर योर्सेल्फ अगर जरास भी डाउट है नहीं करना है तो सोच लो डिसाइड कर लो और एक्ट कर लो कोई दिक्कत नहीं है अगर आप करना चाहते हैं C.A. चाहते हैं वो दो मैजिकल वर्ड्ज जो आपके नाम के सामने चाहते हो न आप तो बने रहे हैं आप से बात करने के लिए आए आजब मैं पैसने बहुत सारे बच्छे क्वेशन पूछते रहते हैं कि माँ फ़र्स टैम्ट क्लिर नहीं हुआ तो क्या हमको जॉब मिल पाएगी क्या हमारा करीECT साया आप आएगा कोई दिक्कत नहीं है बच्छेजेगर आपको फर्स टैम्ट क्लिर नहीं हुआ अपका क्या बनने का है अपन को CA जिस दिन CA बन जाओगे ना वो फिलिंग अलग होगी उस दिन आपसे को यह नहीं पुछागे कितने परसंड़ थे तुमारे CA में उस दिन आपसे को यह भी नहीं पुछने अपन कितना था हाँ हो सकता है कि अगर आप CA फर्स एटम्ट में क्लियर कर जाओगे तो आपके रिज्यूमे में एक एड़िट अडवांटेज दे देगा एक मेरिट पॉइंट देगा बट ऐसा नहीं है कि आपकी दुनिया खतम है आप कुछ करी नहीं पाओगे अगर आपने फर्स एटम्ट नहीं क्लियर करा होगा यूंकि उस दिन जिसन पन जाओगे न उस दिन फीलिंग अलग होगी उस दिन जब आपको लोग आगे बोलेंगे न सीय साब जा रहे है या आपके पेरेंट्स को बोलेंगे कि इनकी बेटी है इनका बेटा सीय बन गया उस दिन फीलिंग अलग होगी अगर वो फीलिंग महसूस करना चाते हो ना तो महनत का कोई रिप्लेस्मेंट नहीं है बच्छा जी दिन नो डैं सब्स्टिट्यूट फोर हाड वर्क महनत करनी पड़े हो शिदद लगी पढ़ने के लिए आगे बढ़ने के लिए अगर आप आप सच में सही बनना चाते हो ना तो कुछ कुछ पॉइंस जो आपको फॉलो करने बढ़ेंगे सबसे पहले आपको अपने पेन एरिया जो आडेंटिफाइ करने बढ़ेंगे किसके बाद जब आपने डिलाइस कर लिया कि भईया महनत करनी है सच का सामना हो गए नेक्स्ट अगर आपको लगते कि आपने जो क्लासिज ली थी पहले या नहीं भी ली थी आपको ढंसे क्लिर निया तो दो बारा टाせて마 लेस कोई बाद नहीं कोई घबराने वाली बाद नहीं कि क्या बोलेंगे लोगों का तो काम है कहना कुछ तो वो गहेंगे अपका काम कि अपने कंसेप्स को क्लियर करना गर्लेंडेशन नहिंए अगर अगर कि Episode ंइस नहीं नहीं है न तो आप नहीं बन सकते से और से बन भी जाओ करता है थेहरी बहुत तंग करती है कोई भी सब्जेक्ट आपको तंग करता है वहां से शुरू करना आपको कहानी ब्लेम गेम खतम इंस्ट्यूट ने क्या कर दिया मम्मी ने ये कर दिया मैं तो पढ़ा था रिजल्ट अच्छनी आए मैं तो कॉपी निकलाओंगा ये सब कहा ये वहां सारे लोग है इनका फर्स्ट टाम क्लिर नी था बट वहां आज कोर्परेट में बहुत आगे बड़े में युकि जिस दिन आप डिसाइड कर लेते हो ना कि ये इस आइड आइड टो चेंज देगेम जीत गयो जीत गयो जीत गयो जीतने वाले कोई बाजीगर कहते डिस दो ना आइड पर लेते हो जाएड आप लिए अपके पास वीडियो क्लासीज का प्लाटफर्म अज बेस्ट प्लाटफर्म अवेलेबल एक टाइम वेस्न करना पड़ेगा आप अब अध्यो डिस्रक्शन से दूर रहेंगे वाट्साफ और ने फ्रेंड आना जाना क्लासीज आपको भी बेस्ट प्लाटफर्म प्रोवाइड करते हैं हमा पस बेस्ट टीचिंग बैटरी अवेलेबल है अपस अकाउंट्स जो है हमारे संतोष कुमार सर पढ़ाते हैं मैं उनकी खुद स्टूडेंट रह चुकी हूँ आफ स्टूडिट फॉम हम और बहुत सा बैटरी अवेलेबल है और ऐसा नहीं कि खाली आप यहीं इसी प्लाटफर्म से पढ़ सकते हों आपके पास और बहुत सरे प्लाटफर्म से अवेलेबल है बट अल्टीमेट अजेंड़ के अपनको सी ए चार्ड़ेट अकाउंटेंट इन्ट बिफोर यॉर नेम चाहिए है करने काउए डिघर में तो पर किरो नेमेर से बि admit क्ल्य कि खेंग लेंगे का स्टाइड बड़्ने मतलब पढ़ाई करने का है आपने डे को श्य doen करने काह ऐसा निया कि जो सब्युक्त्स पहले पड़े नहीं पढ़के चले जाएंगए वही जो टॉपिक्स पहले पड़े था वही पढ़के चल जाएंगे फिर उस महनत को कोई महनत नहीं है वो तो फिर उस गधे की तरह हो गया कि बस नमान डाल दो और सिधा चलते रहेंगे हमको गधा नहीं बनने का है हमें मजदूरी नहीं करने का है हमें क्या करना है स्मार्ड तो आपको अपना डे इस तरह से डिवाइड करना है कि आपको थेयरी और प्राक्टिकल दोनों पर ध्यान देना है जो भी आपका वीक एरिया जै वो तो लेना ही लेना है और स्टॉंग अगरना है ठीक है जी पढ़ाई करेंगे दिन में डिवाइड करेंगे आने वाले तीन म सब कुछ त्याग के सिर्फ पढ़ाई करनी है तीन महीन नहीं आने वाले तीन चार साल जितने समय आपको सीय बनने में लगेगा सिर्फ पढ़ाई है शादी बर्डे पार्टी आना जाना घूमना सब अभी के लिए चोड़ना पढ़ेगा जिस दिन बन जाओगे ना सीय मैं कि कहां पर हमारी वीक्नेस है और फिर रवाइस करने का है रिवाइस यह तीन महीने और तीन स्टेप स्टड़ी सेल्फ अनालिस एंड रिवाइस एंड यू आर गुड तो गो कोई नहीं दुनिया की ताकत रोक सकती आपको आगे बढ़ने के लिए कर आपने डिसाइड कर ल क्योंकि यहीं है आपको आगे ले जाने वाली एक छोटी सी लेसन क्या लेसन ऑवो नन्ही चीटी जब दाना ले कर चलती है चड़ती दिवारों पे सोबार फिसलती है मन का विश्वास रगों में साहस भरता है चड़कर गिरना गिरकर चड़ना ना खरता है आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती आप कोशिश करो बच्चा आपके पास दुनिया में हर फैसलिटी अवेलिबल है अगर रिसॉर्सिस की आज कमी है ना तो उस रिसॉर्सिस को बढ़ाने के लिए हम काम कर रहे हैं अगर इतना जादा मत सोचो काम करो तेक है आपके पास आपके पेरेंट्स अवेलिबल है आपके पास सारी फैसलिटी अवेलिबल है कि यह तो नहीं मैं कह सकती है कि आपकी जर्णी हो जाएगी अगर आप टुकडो टॉक्डो में काम करते चलते हो और है यह जारूर और बॉल सकती हो कि हम आपके साथ हैं कोई दिक्कत मतलो कोई परिशानी मतलो कि डर सबको लगता is गलास कर सुकता है ना जैसे डर भी सबको लगता है जैसे हम बोलते हैं सुनते भी हैं बट डर के आगे ही जीता है बच्छा जी I wish you all the very best कोई दिक्कत कोई परिशानी आती है ना we are just a call away कोई दिक्कत आती है आप अपने answers लीजिए ठीक है काम करिए और आगे बढ़िए हम आपसे जुड़े रहेंगे आप हमारा हम भी आपके साथ उतनी वानत करेंगे जितनी आप अपने आप साथ करने के लिए रेड़ी अगर आप सच में बनना चाहते हैं ऐसी है ठीक है जी बाए बाए टेक केर मारा हमारा हम आप दाप आपसे एतक के लिए ऑन्मारा के लिए वीज़ चाहते हैं आप सके बाहेंछायक के लिएको चाहते हैं बढ़िए हैं बड़ेद fram ए कि जी दोळ और आंप सस्त कर अपके से कारा हैं झाल झाल